कृष्णा। श्रीमद् भागवत गीता अध्याय छ श्लोक नंबर 45 और 46। पहले हम श्लोक नंबर 45 पढ़ते हैं।
All participants are muted.
प्रयन् प्रयत्ताद्यात्मानस्तु योगी संशुद्ध किल्बिषः अनेकजन्म संसिद्धस्ततो याति परं गतिम्। प्रयत्नाद्यतमानस्तु योगी संशुद्ध किल्बिषः अनेकजन्म संसिद्धस्ततो याति परं गतिम्। अनुवाद तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा, श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद। और जब योगी समस्त कल्मष से शुद्ध होकर सच्ची निष्ठा से आगे प्रगति करने का प्रयास करता है तो अंततोगत्वा अनेकानेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धि लाभ करके वो परम गंतव्य को प्राप्त करता है। तो यहाँ पे योगियों के बारे में बताया है कि वो जब दृढ़तापूर्वक योग में स्थित रहते हैं और समस्त कलमश मतलब कलमश क्या है, भौतिक आसक्ति है ना, तो भौतिक आसक्तियों से वो मन को मुक्त करते हैं और निष्ठा के साथ प्रगति करने का प्रयास करता रहता है। तो अनेक अनेक जन्मों के बाद, बहुत सारा जन्मों के बाद उस अभ्यास में वो सिद्धि लाभ करते हैं और अपने गंतव्य स्थान को प्राप्त होते हैं। तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी बताते हैं कि सदाचारी, धनवान या पवित्र कुल में उत्पन्न पुरुष योगाभ्यास के अनुकूल परिस्थिति से सचेष्ट हो जाता है। अतः वो दृढ़ संकल्प करके अपने अधूरे कार्य को करने में लग जाता है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है दृढ़ संकल्प। जब तक जब तक कोई दृढ़ संकल्प नहीं करते हैं, भले ही वो कितना भी लेक्चर सुनते रहे, अभ्यास किए बिना प्रगति नहीं होगी। हम जो श्रवण करते हैं उसे हमें इम्प्लीमेंट करना है। हाँ, लेकिन हम ध्यानपूर्वक और आदरपूर्वक श्रवण करेंगे तो व्यवहार में वो अपने आप आ जाएगा। जैसे कोई ध्यानपूर्वक हरिनाम का जप करता है तो वो सेवा में प्रवृत्त होता है दृढ़तापूर्वक। दृढ़तापूर्वक वो जो है अध्ययन करते हैं पवित्र ग्रंथों का, दृढ़तापूर्वक वो श्रवण करते हैं ध्यानपूर्वक कि मुझे इतना समय श्रवण करना ही है रोज। तो ये तो हो जाता है अपने आप जब हम ध्यानपूर्वक जप करते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम दृढ़ संकल्प होकर अधूरा काम, जो भक्ति अधूरा काम है, उसको हम इस जीवन में पूर्ण करें।
और जो ऐसे दृढ़ संकल्प होते हैं वो भौतिक कलमशों से मुक्त हो जाते हैं। समस्त कलमश से मुक्त होने पर उसको परम सिद्धि यानी कृष्ण भावनामृत प्राप्त होता है। ये ध्यान योगियों के बारे में है ये चैप्टर, तो इसमें अनेकानेक जन्मों के अभ्यास की जरूरत है कृष्ण तक पहुंचने के लिए भी। और अगर कोई भी इस जीवन में कृष्ण तक पहुंच गए यानी कृष्ण भक्ति कर रहे हैं और प्रामाणिक गुरु भी प्राप्त हो गया है, तो ये उनका बहुत बड़ा सौभाग्य है। इस सौभाग्य का हमें लाभ उठाना चाहिए और दृढ़ प्रतिज्ञ होकर भक्ति में लगे रहना चाहिए, क्योंकि यही परम सिद्धि है कृष्ण भावनामृत। कृष्ण भावनामृत ही समस्त कल्मष से मुक्त होने की पूर्ण अवस्था है। इसकी पुष्टि भगवत गीता में 7.28 श्लोक में भी हुआ है। येषा त्वन्त्वगतं पापं जननं पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोहनिर्मुक्ता भजन्ते मां दृढ़व्रतः। अनेक जन्मों तक पुण्य कर्म करने से जब कोई समस्त कल्मष तथा मोहमय द्वंद्वों से पूर्णतया मुक्त हो जाता है, तभी वो भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लग पाता है। तो भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लगने के लिए हमें भौतिक इच्छाओं से मुक्त होना पड़ेगा और अनेक जन्मों का पुण्य भी चाहिए। कौन सा पुण्य चाहिए भगवान की भक्ति के लिए? भोगोन्मुखी पुण्य भी नहीं, मुक्ति उन्मुखी पुण्य भी नहीं, केवल और केवल भक्ति उन्मुखी पुण्य। भोग उन्मुखी पुण्य होता है जैसे अनाथालय खोल दिया, गरीबों को भोजन करा दिया, कृष्ण प्रसाद दिया तो वो तो भक्ति उन्मुखी पुण्य हो गया, लेकिन नॉर्मल खिला दिया तो वो भोग उन्मुखी पुण्य हो गया। यानी गरीबों के सर पे पाँव रख के आप स्वर्ग जाएंगे, गरीब आपके ऋणी हो गए, है ना। लेकिन अगर आपने कृष्ण भक्त कृष्ण प्रसाद खिला दिया, ना वो गरीब ऋणी हुई हुए ना आप, और ना और, और गरीब को भी भक्ति उन्मुखी पुण्य मिल गया, आपको भी मिल गया। तो कृष्ण में यही, कृष्ण भक्ति में ये स्पेशल बात होती है। तो भोग उन्मुखी पुण्य का मतलब क्या है? जैसे शरीर की भलाई के लिए आपने कुछ किया, कंबल दे दिया और अनाथालय खोल दिया, वृद्धाश्रम खोल दिया, ये सब जो है इसके बल पर आप स्वर्गलोक जाएंगे और स्वर्ग में जब पुण्य खत्म होगा फिर से मनुष्य योनि में जन्म लेंगे। और इस प्रकार से भक्ति उन्मुखी पुण्य में क्या होता है, उसमें कृष्ण प्लस रहता है। आपने जैसे आ, मंदिर में एक रुपया भी दान दिया तो भक्ति उन्मुखी पुण्य हो गया, या हरिनाम निकला है आपके आपके घर के सामने से तो आपने प्रणाम कर लिया, आप थोड़ा सा हरिनाम कीर्तन कर लिया उनके साथ, या आपने प्रसाद ग्रहण किया वो जो बांट रहे हैं, या कोई बुक खरीद लिया कृष्ण से रिलेटेड, तो ये सब भक्ति उन्मुखी पुण्य है। तो अनेकानेक जन्मों से ये जो भक्ति उन्मुखी पुण्य है इसे एकत्रित करने के बाद ही समस्त कल्मष तथा मोहमय द्वंद्व से पूर्णतया मुक्त हो जाता है।
तभी वो भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लग पाता है। और अगर कोई दिव्य प्रेमा भक्ति में लग पाता है तभी वो भगवत धाम भी जा सकता है। बिना कृष्ण की दिव्य प्रेमा भक्ति का मतलब क्या होता है? यानी दृढ़ता के साथ, with great affection and love serving Krishna. Great मतलब बहुत महान प्रेम, अनकंडीशनल लव और बहुत स्नेहपूर्वक कृष्ण को जो है सेवा करना। जैसे कोई अगर भावपूर्वक भगवान को भोग लगाते हैं तो जैसे मदन मोहन को सनातन गोस्वामी भोग लगाते थे तो क्या भोग लगाते थे? और आटा का बाटी बना के भोग लगाते थे, ना उसमें नमक होता था, ना उसके साथ कोई दाल होता था, ना कोई सब्जी होता था, ना कुछ होता था। सूखा सूखा ऐसे भोग लगाते थे और भगवान उनके हाथ से ऐसे हाथ से लेकर मुंह में डालते थे। तो क्यों? क्योंकि वो भाव भावपूर्ण भक्त है। वो भगवान को जो भी भोग लगाते हैं दिव्य भाव से, संपूर्ण प्रेम से भोग लगाते हैं, है ना। तो इसलिए भगवान ग्रहण करते हैं। और अगर हम प्रेम से भगवान की सेवा नहीं करेंगे तो क्या होगा, भगवान ग्रहण नहीं करते हैं। इसलिए क्या कह, कहा जाता है, एक्चुअली जो प्रसाद है वो भक्त द्वारा बना हुआ हो, भक्त द्वारा भोग लगा हुआ हो, भक्त के द्वारा परोसा गया हो, तो उससे बहुत जल्दी कोई भी भक्त बन जाते हैं। श्रील प्रभुपाद ने खुद कुकिंग किया हिप्पियों के लिए। अमेरिका में जो हिप्पीज थे वो लोग प्रभुपाद से आकर्षित हो गए ना हरे हरि नाम से, तो प्रभुपाद के संग में आने लगे। तो उनके लिए प्रभुपाद जो है खुद कुकिंग करते थे बड़ा बड़ा बर्तन में, और कुकिंग करते थे और खुद ही कृष्ण को भोग लगाते थे, खुद ही परोसते थे और उनका जूठा प्लेट भी उठाते थे। कितना ज्यादा प्रभुपाद ने सेवा किया, कितना ज्यादा तकलीफ उठाई उस उम्र में, सत्तर साल की उम्र में। और उनके जाने के बाद बड़ा बड़ा बर्तन भी धोते थे अकेले अकेले। और कि, कितना आइटम, एक आइटम नहीं कि बस खिचड़ी बना दिया, तो ऐसा नहीं है, सिंपल कुछ बना दिया जैसे <laughs> बहुत आदमी है तो ऐसा नहीं है।
Welcome and thank you for choosing conference call helping people around the world communicate for free.
तो श्रील प्रभुपाद ने
67 participants.
जो भी बनाया, श्रील प्रभुपाद का आइटम बहुत सारा होता था। आइटम में गुलाब जामुन भी होता था, दाल चावल सब्जी चपाती, विभिन्न प्रकार का आइटम होता था एक व्यक्ति। तो सोचिए, तो श्रील प्रभुपाद जैसे शुद्ध भक्त का हाथ का प्रसाद खाकर बदल गए, है ना। तो इसलिए अगर हमारे यहाँ भी कोई प्रोग्राम रखते हैं तो प्रसाद कौन बना रहे हैं उस पर हमें बहुत ध्यान देना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी के हाथ से भी नहीं, भक्त होना चाहिए, क्योंकि भक्त भक्तिपूर्वक भगवान के लिए भोग बनाएंगे। वो भोग बनाते समय भी उसमें कृष्ण के प्रति भाव होना चाहिए, भक्ति भाव होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इतने भाव में चले जाए कितना नमक डाला पता ही नहीं, ऐसा भी नहीं है। <laughs> कृष्ण के प्रति हमारा कितना प्रेम है वो भी नमक से पता चलता है, कितना नाप तोल कर डाला हमने ताकि कृष्ण को अच्छा लगे। तो उसमें भी भाव होना चाहिए, बनाने वाले जो भक्त होना चाहिए, भोग लगाने वाले भी भक्त होना चाहिए। भाव भाव से भोग लगाएंगे, भावग्राही जनार्दन, तब एक्सेप्ट करेंगे। और परोसने वाले भी भक्त हो तो बहुत अच्छा है। कई बार जो है नए नए व्यक्ति को भी दिया जा सकता है परोसने की सेवा, लेकिन बहुत सारे टेम्पल्स में आप देखेंगे प्रेसिडेंट ही परोस रहे हैं या कोई गुरु भी परोस रहे हैं। तो भगवान एक्चुअली क्या, कृष्ण क्या कहते हैं कि आ, मुझे भोग लगाने से भी ज़्यादा खुश मैं होता हूँ जब कोई मेरा प्रसाद को परोसते हैं और प्रसाद को खाते हैं, तो भगवान बहुत खुश होते हैं इससे। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, प्रोग्राम भी हो या घर में कहीं भी जैसे भागवत कथा रखे कुछ भी, तो भक्त द्वारा ही बना हो, उस पर ज़्यादा विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अग्नि से जो है कॉन्शियसनेस ट्रांसफ़र होता है। तो इस प्रकार जो है हम भक्ति में प्रगति कर सकते हैं और समस्त कल्मष से मुक्त हो सकते हैं भक्ति में जब हम दृढ़ प्रतिज्ञ हो जाएंगे। तो 46 श्लोका में कृष्ण कहते हैं, तपस्विभ्योऽधिको योगी ज्ञानिभ्योऽपि मतोऽधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्मात् योगी भवार्जुन। तपस्विभ्योऽधिको योगी ज्ञानिभ्योऽपि मतोऽधिकः कर्मिभ्यः स्वाधिको योगी तस्मात् योगी भवार्जुन। अब हमें पता चलेगा कि सबसे श्रेष्ठ कौन होते हैं। अलग अलग प्रकार के योग का भगवान ने वर्णन किया है ना भगवत गीता में। तो इस चैप्टर में भगवान इस इस चैप्टर की इस श्लोक में 46 श्लोक में कृष्ण क्या कहते हैं अर्जुन से, योगी पुरुष तपस्वी से, ज्ञानी से और सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतः हे अर्जुन, तुम सभी प्रकार से योगी बनो। अर्थात ये जो है ना योगा लेडर है, सीढ़ियां है योग का। कर्मी, सकाम कर्मी सबसे नीचे है, जो अनुष्ठान कर्मकांड के प्रति आकर्षित होते हैं ना, वो सबसे नीचे है। उसके ऊपर है ज्ञान योगी, जो ज्ञान का अनुशीलन करते, वेद अध्ययन करते हैं। उसके ऊपर है ध्यान योगी, तो उसके ऊपर है भक्ति योगी। अभी जो 47 लास्ट श्लोका है ना इस भक्ति, इस ध्यान योग नामक अध्याय का, इसमें कृष्ण साफ साफ कहते हैं जो भक्ति योगी है वही श्रेष्ठ है। तो यानी ये सीढ़ियां है। लेकिन कोई अगर कर्म योगी, कर्मी में, कर्म, कर्मी भी है, सकाम कर्मी भी है, तो वो भी अगर आ, लगा हुआ है अनुष्ठान आदि में, तो हमें उन्हें निरुत्साहित नहीं करना है, हमें उनको उत्साहित तो करना है। कृष्ण भक्ति में आप डायरेक्ट आ सकते हो, कोई भी डायरेक्ट आ सकते हैं कृष्ण भक्ति में, लेकिन इंटरेस्टेड नहीं है बहुत ज़्यादा, तो भी हमें आ, पता होना चाहिए कि वो योगा लेडर में है। उनका रास्ता थोड़ा लंबा है, हजारों हजारों जन्म कर्म कर्मकांड करेंगे, फिर ज्ञान का अध्ययन करेंगे, फिर तपस्या करेंगे कहीं कहीं, फिर योगाभ्यास करेंगे, फिर जाके उनको भक्त बनने का मौका मिलेगा। लेकिन अर्जुन को कहते हैं तुम सभी प्रकार से जो है योगी बनो। तो जब हम योग का नाम लेते हैं तो हम अपनी चेतना को परम सत्य के साथ जोड़ने का बात करते हैं। प्लस, वियोग मतलब माइनस, योग मतलब प्लस। तो किसको प्लस करना है हमारे लाइफ में? कृष्ण को। हमारी चेतना को कृष्ण के साथ जोड़ने का बात करते हैं। विविध अभ्यासकर्ता इस पद्धति को ग्रहण की गई विशेष विधि के अनुसार विभिन्न नामों से पुकारते हैं। जब यह योग पद्धति सकाम कर्मों से मुख्यतः संबंधित होती है तो क्या बोलते हैं? कर्मयोग। तो कर्मयोग से श्रेष्ठ क्या है? ज्ञान योग। जब वो चिंतन से संबंधित होती है, वेद अध्ययन करते हैं और वो चिंतन करते हैं तो ज्ञान योग हो जाता है। और जब ये भगवान की भक्ति से संबंधित होते हैं तब वो ध्यान, तब तब वो तब वो भक्ति योग हो जाते हैं। ध्यान से संबंधित तो ध्यान योग होते हैं, जो हृदय में बैठे परमात्मा के चिंतन करते हैं, ध्यान करते हैं। और जब भक्ति करते, कृष्ण की प्रत्यक्ष सेवा, हरिनाम जप करना, कृष्ण के विग्रह की आरती करना, कृष्ण को भोग लगाना, भोग लगाकर ही खाना, तो ये जब होता है तो भक्ति योग कहलाती है। भक्ति योग या कृष्ण भावना कृष्ण भावनामृत समस्त योगों की परम सिद्धि है, जैसा कि अगले श्लोक में बताया जाएगा। भगवान ने यहाँ पर योग की श्रेष्ठता की पुष्टि की है और यहाँ पे तो इस श्लोक में तो उल्लेख नहीं किया भक्ति योग में, क्योंकि लास्ट श्लोक में उल्लेख किया। लास्ट में जैसे बोलते हैं ना, संपूर्ण करने से करने में बता देते हैं। तो भक्ति योग जो है पूर्ण आत्मज्ञान है, अतः इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। भक्ति योग में कोई भी भौतिक चीजों का जो है टच नहीं है। भक्ति योग जो है परम शुद्ध है, कृष्ण के दिव्य प्रेम से जो है परिपूर्ण है, इससे बढ़कर इसलिए कुछ भी नहीं है। और आत्मज्ञान के बिना तपस्या भी अपूर्ण होता है, इसलिए बोला गया है आराधितो यदि हरि तपस्या तत किम, न आराधितो यदि हरि तपस्या तत किम। अगर आप हरि की आराधना करते ही हो तो तपस्या की क्या जरूरत है? अगर आप हरि की आराधना नहीं कर रहे हो तो तपस्या की क्या जरूरत है? हरि की आराधना कर रहे हैं तो बस इतना ही, वही तपस्या है, भगवान की सेवा ही तपस्या है, है ना? कोई अलग तपस्या करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आप भगवान हरि के लिए ही तपस्या नहीं कर रहे हो, फिर क्या फायदा है ऐसे तपस्या का? तो ये श्लोक में बताते हैं। तो परमेश्वर के प्रति समर्पित हुए बिना ज्ञान योग भी अपूर्ण है। भगवान के प्रति समर्पण होना चाहिए। तो सकाम कर्म भी कृष्ण भावनामृत के बिना समय का अपव्यय है, क्योंकि सकाम कर्म जो है ना भौतिक चीजों की प्राप्ति के लिए है, तो टाइम वेस्ट है। आज या नहीं तो कल आत्मा को सुधरना ही पड़ेगा, भगवत भक्ति के प्रति आकर्षित होना ही पड़ेगा, नहीं तो भौतिक संसार में ही पड़े रहना पड़ेगा। और इस भौतिक संसार में रहना समय का अपव्यय है। मनुष्य शरीर बहुत विरल है, तो हमें मनुष्य योनि में भक्ति करके फटाफट भगवत धाम जाने का उपाय करना चाहिए।
अन्यथा मनुष्य जो शरीर दिया है वो व्यर्थ चला जाएगा। तो अतः यहाँ पर योग का सर्वाधिक प्रशंसित रूप भक्ति योग है और इसकी व्याख्या भी हमें 47 जो श्लोक है, जो लास्ट श्लोक है ध्यान योग चैप्टर सिक्स चैप्टर सिक्स का, तो उसमें हमें पता चलेगा। धन्यवाद। हरे कृष्णा।